ओम ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शांति। कल मैं बात कर रहा था, अग्रे वन्नी पृष्ठे भानु रात्रे चुबुक समर्पित जानु, करतल भिक्षा तरुतल वासा तदप न मुंजत आशा पाशा, Bhaja Govindam Bhaja Govindam गोविंदम भज मूढ़मते। अग्रे वन्नी पृष्ठे भानु रात्रे चुमुक समर्पित जानु, करतल भिक्षा तरुतल बासा, करतल भिक्षा तरुतल बासा, तदपि मुंजत आशा पाशा, Bhaja Govindam Bhaja Govindam गोविंदम भज मूढ़मते, गोविंदम भज मूढ़मते। भगवान शंकराचार्य लिख रहे कि एक व्यक्ति ऐसा निर्धन, गरीब, दरिद्र, जिसके पास कुछ नहीं है, भिखारी, अग्रे बन्नी पृष्ठे भानु, सर्दी के समय में दिन में किसी तरह से धूप में बैठ के अपना गुजारा करता है, रात्रि को अग्नि से ताप के अपना गुजारा करता, रहने की कोई जगह नहीं है, किसी वृक्ष के नीचे सिकुड़ के ठिठुर के अपना रात बसेरा करता है। हाथों में जिसके कोई पात्र नहीं, हाथों में भोजन लेता लेके खाता, हाथों का पात्र बना के, करतल भिक्षा तरुतल वासा, पेड़ के नीचे जिसका निवास है, लेकिन तदपि न मुंजत आशा पाशा, फिर भी उसके मन से आशाएँ नहीं छूटती हैं, इच्छाएँ नहीं, इच्छाओं से मुक्त नहीं होता, कामनाओं से मुक्त नहीं होता।
अभी भी उसे सुख संसार में दिख रहा। देखो, सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिसके पास जब कोई चीज़ नहीं होती है तो उसे उसमें सुख का आभास होता है, सुख की, क्योंकि दूसरों के पास है, उसके पास नहीं है। एक गरीब के पास नहीं है, अमीर के पास है तो उसे लगता है अमीर सुखी है। और मैंने कहा ना, इन अमीरों के चेहरे बड़े धोखे के होते हैं, झूठे मुखौटे लगाए होते हैं, किसी के सामने मिलते हैं तो मुस्कुराते हुए तो ऐसे लगता है ये बड़े सुखी हैं। अब हर व्यक्ति को अपने अंतर अंतर की वेदना, अंतर का संताप, अंदर की पीड़ा, अंदर की अशांति हर किसी को महसूस हो रही है। लेकिन जब दूसरे की तरफ़ देखते हैं इन आँखों से उनके चेहरे खिले हुए देखते हैं तो लगता है वो सुखी है, वो लोग सुखी है, ये सुखी है। और फिर क्यों सुखी है कि इनके पास धन ज़्यादा है, इनके पास ऊँचे पद हैं, महल हैं, तो इनके पास संसार के साधन ज़्यादा हैं, सुविधा ज़्यादा है, इसलिए वो सुखी है। और देखो, ये मात्र कोई दो चार लोगों की भ्रांति नहीं है, ये सारी दुनिया की भ्रांति है। आज सारी दुनिया में विज्ञान ने, टेक्नोलॉजी ने इंसान को सुखी बनाने के की प्रयास किया कि इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा सुख कैसे मिले। और कोई ये सम, बड़े बुद्धिजीवी लोग, इन जिन बुद्धिजीवियों ने, जिन वैज्ञानिकों ने विचार किया कि आदमी को ज़्यादा से ज़्यादा, मनुष्य को ज़्यादा से ज़्यादा सुखी बनाया जाए, तो उन्होंने कैसे सुखी बनाने की चेष्टा की कि ज़्यादा से ज़्यादा शरीर के स्तर पर सुविधा उपलब्ध कराई जाए। क्योंकि बाँध के चले हैं, एक पशु शरीर के स्तर पर जीता है, एक पक्षी शरीर के स्तर पर जीता है, तो उन्होंने वही निर्णय निकाले कि मनुष्य भी शरीर के स्तर पर जीता है। तो जैसे पशु के लिए सुविधा उपलब्ध कराने से पशु सुखी हो जाता, समय पर उससे अच्छा भोजन मिल जाए, रहने की ठीक से जगह मिल जाए, सर्दी गर्मी से उसका बचाव हो जाए, तो पशु सुखी है। ऐसे ही उनका इंसान को भी यही चाहिए कि इंसान शरीर है तो शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा हो। और उसका परिणाम ये निकला कि पिछले लगभग सौ वर्ष के अंदर इस दुनिया में विज्ञान ने बहुत ही विकास किया। जो आज एक सामान्य व्यक्ति को सुख सुविधा उपलब्ध है, सौ साल पहले ये बड़े राजे महाराजाओं को नहीं थी, बड़े शाहनशाहों को नहीं थी, बड़े दौलत वालों के पास ये सुविधा नहीं थी, जो आज एक सामान्य व्यक्ति के पास है, एक मध्यम वर्गीय के पास है। सोचो, आज से लगभग 20, 22, 23 साल, 25 साल पहले मैं जब पहली बार साउथ अफ्रीका वगैरह गया और वहाँ लोगों के हाथ में मोबाइल देखे, हर किसी के हाथ में मोबाइल, तो मुझे लगा यहाँ के लोगों की कितनी सुविधा होगी, हर व्यक्ति के हाथ में एक मोबाइल है। और उस समय यहाँ पे मोबाइल नहीं आए थे, यहाँ तो पहले पेजर आए, फिर वो मोबाइल उस तरीके के आए जब बड़े बड़े होते थे, लटका के घूमते थे। पेजरी को लोग घुमा बाहर बेल्ट पे बाँध के रखते थे कि लोगों को लगे इनके पास पेजर है। और ये सब एक स्टेटस सिंबल बन गए थे कि जिनके पास ये है वो जरा बड़ा आदमी है, पेजर है तो बड़ा आदमी है। फिर मोबाइल बाहर टांग के रखता था कि जिसको मालूम पड़े कि इसके पास मोबाइल है, बड़ा आदमी है। आज आज किसी के लिए ये मोबाइल स्टेटस सिंबल नहीं बना। तो यही होता है कि विज्ञान और टेक्नोलॉजी ने आदमी को सुखी बनाने के लिए इतनी ज़्यादा सुविधा उपलब्ध कराई, ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा कि आदमी सुखी हो जाए। क्या लेकिन उसका परिणाम ऐसा आया कि व्यक्ति सुखी है क्या? पहले से ज़्यादा सुखी है? आज सोचो, हमारे तुम्हारे माता पिता के पास सुविधा कम थी लेकिन मन में शांति ज़्यादा थी। आज हमारे पास सुविधा है लेकिन शांति नहीं है। उनके पास अच्छे बिस्तर नहीं होते थे लेकिन अच्छी नींद थी। उन्होंने बिस्तर उनके पास नहीं थे, नींद थी। और आज हमारे पास बिस्तर है लेकिन नींद नहीं है। अब क्या कहेंगे? अगर नींद गमा के हमने बिस्तर पाया, नींद को गवा के हमने अगर बिस्तर पाया, तो किसी इसे हम प्रगति कहेंगे, उन्नति कहेंगे, प्रोग्रेस कहेंगे। शांति गवा के सुविधा पाई, इसे हम सुख कहेंगे, प्रगति कहेंगे। सोचो। तो आज यही हो रहा है कि आज व्यक्तियों के पास सुविधा है लेकिन शांति नहीं। अब जो गरीब आदमी, अब जो गरीब मुल्क हैं या गरीब लोग हैं, आज उनकी लोगों की कोशिश यही होती है कि इन गरीबों को अमीर बनाओ। क्यों? गरीब अमीर हो जाएगा तो सुखी हो जाएगा। गरीब भी जब अमीर हो जाएगा तो वो सुखी हो जाएगा। और लोग उस दिशा में काम कर रहे हैं। विज्ञान और टेक्नोलॉजी भी लगी हुई है, सारी दुनिया की सरकार है उसी दिशा में काम कर रही है कि गरीब को अमीर बनाओ। गरीब को अमीर क्यों बनाना है? कि उनको उसे दुख से मुक्त करना है, उसे दुख से मुक्त करना, उसे सुखी बनाना। तो सुख कहाँ है साधनों में, सुख कहाँ है सुविधा में। अब जब सुख सुविधा में है, सुख साधनों में है, तो स्वाभाविक है जिसके पास सुख नहीं, सुविधा नहीं है वो दुखी है। जो गरीब है वो दुखी है।
तो जो आज गरीब भी है, भिखारी भी है, उसके अंदर भी आकांक्षा यही है, मांग यही है, चाह यही है कि राजा सुखी है, जिसके पास सुविधा है वो सुखी है, मुझे भी सुविधा मिले। अब सुविधा नहीं है तो आशाएँ बना रहा है, स्वप्न संजो रहा है, अभी तक नहीं तो आगे, अभी तक नहीं तो आगे। तो आशाओं से मुक्त, वो आशाओं से इसलिए मुक्त नहीं हो पाता क्योंकि उसने गरीबी को भोगा है और सुख देखा नहीं है, सुख को देखा नहीं। लेकिन जिन्होंने सुख को पाया, सुविधा को पाई, संपन्नता पाई, विलासता पाई, वो भी उब जाते, वो कहते इनमें भी कुछ नहीं है। इसलिए तो आप देखो भगवान बुद्ध गरीब नहीं थे, महलों में पले पोसे, सुख सुविधा बहुत थी, साधन बहुत थी, संपन्नता बहुत थी, लेकिन फिर उनके अंदर वैराग गया कि इसमें भी कुछ नहीं है, ये भी झूठी बातें। जिसके लिए दौड़े थे जब जिसे पाने के लिए, उसमें भी कुछ नहीं है। इस धन में सुख नहीं है, सुविधा में सुख नहीं है, इन महलों में सुख नहीं है। बुद्ध जैसे भिक्षु बन गए। जैनियों में चौबीस तीर्थकर थे, चौसौ तीर्थकर राजा थे, लेकिन उन्हें जो राज्य में नहीं मिला, वैभव में नहीं मिला, विलासता में नहीं मिला, महलों में नहीं मिला, अंतर्मुखी होकर अपने अंदर मिला, ध्यान में मिला। लेकिन ये बेचारा जो गरीब आदमी है, भिखारी है, उसे अभी भी ध्यान का अनुभव नहीं, उसे कुछ ध्यान की कोई समझ नहीं है, उस दिशा में कोई कदम बढ़ाया नहीं है कि अंतर्मुखी हो जाए, वो ध्यान की तरफ बढ़े, इसकी कोई समझ भी नहीं है और इस दिशा में कोई उसका प्रयास भी नहीं है। क्यों गरीबी का मारा है, इसलिए अभी भी उसकी अपेक्षा आकांक्षा वही है कि संसार में सुख है, लेकिन मैं चूक गया, मैं चूक गया। तो आशाएँ अभी भी हैं कि शायद कोई दिन ऐसा हो जाए कि ये भिखारी कहीं ये भी सुविधा संपन्न हो जाए, भिखारी भी कभी राजा हो जाए। लोग कहते भी कि भिखारी राजा हो जाते, राजा भिखारी हो जाते। तो ये भिखारी भी प्रतीक्षा में है कि मेरा नंबर भी कभी आएगा क्या राजा बनने का। ये संसार का चक्र जिसे हम कहते हैं घूमता है, तो ये नीचे वाला ऊपर पहुंचेगा कभी कहीं, कहीं भिखारी राजा बनेगा। आशाएँ वो भी बन-, बनाए, आशा वो भी रखे। तो भगवान शंकराचार्य कहते हैं, अग्रे वन्नी पृष्ठे भानु रात्रो चुबक समर्पित जानु, करतल भिक्षा तरुतल वासा, लेकिन तदप न मुंजत आशा पाशा। जिसके पास कुछ नहीं है लेकिन फिर भी आशाएँ हैं, आशाएँ हैं, स्वप्न है कि आज नहीं तो कभी ये स्वप्न सत्य होंगे, आज नहीं तो कभी मेरी आशाएँ पूरी होंगी, कभी ये संसार मिलेगा।
वो आशाओं से मुक्त नहीं हो पाता, वो कामनाओं से मुक्त नहीं हो पाता, वो स्वप्न उसके कभी नहीं टूटते हैं, स्वप्न चलते रहते, स्वप्न चलते रहते कि है सुख इनमें है, सुख धन में है, प्रतिष्ठा में है, पद में है, संसार में है, वस्तुओं में है, व्यक्तियों में है, सुख इनमें है, लेकिन मुझे नहीं मिला। तो आशा बना के रखता कभी तो मिलेगा, कभी तो संसार का चक्र नीचे का ऊपर भी पहुंचेगा, भिखारी राजा तक कभी तो पहुंचेगा। प्रतीक्षा में है, स्वप्न बनाए हुए। भगवान शंकराचार्य कहते हैं, लेकिन ऐसे व्यक्ति भी स्वप्न से मुक्त नहीं हो पाते। स्वप्न उनके भी हैं, आशाएँ वो भी संजोए, क्योंकि जब तक ये अज्ञान रहेगा कि संसार सुख संसार में है, जब तक ये अज्ञान रहेगा कि सुख संसार में है, सुख व्यक्तियों में है, सुख वस्तुओं में है, सुख सुविधा में है, जब तक ये अज्ञान रहेगा कि सुख हमसे बाहर है, तब तक आशा रहेगी, तब तक ये दौड़ रहेगी। इसलिए भगवान शंकराचार्य कहते हैं अगले श्लोक में, कुरुते गंगा सागर गमनम, कुरुते गंगा सागर गमनम, व्रत पर पालन अथवा दानम। कुरुते गंगा सागर गमनम, व्रत पर पालन अथवा दानम। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, मुक्ति भजति ना जन्म सतेन। Bhaja Govindam Bhaja Govindam गोविंदम भज मूढ़ मते, गोविंदम भज मूढ़ मते। भगवान शंकराचार्य लिख रहे हैं, कुर्ते गंगा सागर कमनम। कितनी आपने तीर्थ यात्राएँ की हैं, गंगा की, गंगा तीर्थ, गंगा सागर की कितने आपने तीर्थ यात्राएँ की हैं। कुर्तो गंगा सागर गमनम, व्रत पर पालन अथवा दानम, कितने तुमने व्रत उपवास आदि किए हैं, कितना दान पुण्य किया है। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, भगवान शंकराचार्य कहते हैं ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजत ना जन्म सतेन, बिना ज्ञान के संसार में जीवन मुक्ति की अवस्था नहीं आएगी। एक नहीं सौ जन्म ले लो, भगवान शंकराचार्य कह रहे एक नहीं सौ जन्म ले लो, बिना ज्ञान के मुक्ति नहीं मिलेगी, जीवन मुक्ति की अवस्था नहीं आएगी, दुखों से छुटकारा नहीं मिलेगा। और कह रहे हैं हम, भगवान शंकराचार्य कह रहे हैं हम ये अकेले नहीं कह रहे हैं, ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, सभी मत मतांतर, सभी मत मतांतर जितने हैं सभी एकमत हैं इस बात को लेके कि बिना ज्ञान के दुखों से छुटकारा नहीं होता है, आत्मज्ञान के बिना जीवन में संसार से मुक्ति नहीं मिलेगी।
आज आप देखो ध्यान को सभी लोग स्वीकार, जैन हैं वो भी ध्यान को स्वीकार करते हैं, बौद्ध हैं वो भी ध्यान को स्वीकार करते हैं, हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, हिंदुओं में तमाम तरह के मत मतांतर हैं, लगभग सभी मत सभी मत एकमत होके ध्यान को स्वीकार करते हैं, अंतर्मुखी साधना को स्वीकार करते हैं, अपनी आत्मा को, अपनी चेतना को स्वीकार करते हैं। तो भगवान शंकराचार्य कहते हैं ज्ञान विहीनम सर्वमते। सभी संत, सभी मत मतांतर ये एक एक मत होकर निर्णय करते हैं कि बिना ज्ञान के दुखों से छुटकारा नहीं है। देखो दुख क्या है, बंधन क्या है? बंधन है कि सुख हमसे बाहर है, ये अज्ञान सुख हमसे बाहर है, वस्तु में है, व्यक्तियों में है, धन में है, मान में है, सुविधा में है, तो सुख हमसे बाहर है, ये अज्ञान। अब जब ये अज्ञान है कि सुख हमसे बाहर व्यक्ति में, वस्तु में, धन में, मान में, पद प्रतिष्ठा में, सुविधा में सुख हमसे बाहर है, तो उसके लिए दौड़ होगी कि उस उस वस्तु और व्यक्ति तक व्यक्ति कैसे पहुंचे, तो कामना बनती है मार्ग। व्यक्ति और वस्तु हमसे बाहर है, कामना बनती है मार्ग वहां तक पहुंचने के लिए। कामना मार्ग बनती है वहां तक पहुंचने के लिए कि सुख हमसे बाहर है। अब सुख हमसे बाहर है, कामना मार्ग बनी वहां तक जाने के लिए, और जिन कामना है तो कामना की पूर्ति ना हुई तो क्रोध आएगा, और कामना की पूर्ति हो गई, जो मिला वो पर्याप्त नहीं है, और ज्यादा मिले तो लोभ आ गया, और की चाह और ज्यादा लोभ आ गया, जो चाहते थे वो ना मिला क्रोध आ गया, और जो मिला है उसकी सुरक्षा बनी रहे, वो छूट ना जाए, छिन ना जाए, तो उसके प्रति मोह आ गया। अब ये काम क्यों पैदा हुआ कि सुख हमसे बाहर है, इस अज्ञान से। और ये जो काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, आसक्ति है, ये बंधन है, ये दुख है, ये बेड़ियां हैं, ये बेड़ियां हैं, ये बंधन है।
अब देख लो, कहते कामना और कांटा भाई बहन की तरह है। कांटा तो शरीर को चुभता है, शरीर को चुभता है कांटा, और कामना चुभती है मन को। अगर हमारे शरीर में एक कांटा लगा है तो एक गुण एक गुना दर्द और दस कांटे लगे हों। अब शरीर में दर्द कितना है, कांटे गिन लो। एक कांटा एक गुना दर्द, सौ कांटे सौ, जितना ज़्यादा कांटे उतना ज़्यादा दर्द शरीर में। वैसे ही जितनी ज़्यादा कामना उतनी ज़्यादा मन को अशांति, उतना ज़्यादा तनाव, उतना ज़्यादा दुख, उतनी ज़्यादा पीड़ा। और आज जैसे हम विकास कहते हैं, जरा विचार करके देखो कि क्या विकास हमने किया। आज जैसे हम विकास कहते हैं, क्या विकास किया? सुख बढ़ा, शांति बढ़ी। बाल्यावस्था से आज तक, बाल्यावस्था से आज तक अपने बारे में हिसाब लगा लो कि जो हम बाल्यावस्था में, हमारी बाल्यावस्था जब थी, छोटे थे, शिशु थे, तो एक दो रुपए भी मिल जाते थे, बहुत बड़ी दौलत होती थी। एक रुपये दो रुपए बहुत बड़ी दौलत होती थी। आज एक दो करोड़ पाके भी उतनी, उतना संतोष नहीं है, उतनी खुशी नहीं है। कामनाएँ बढ़ गई, चाह बढ़ गई। टूटी खाट पे भी नींद आ जाती, ज़मीन में आदमी लेट जाता था, नींद आ जाती थी। मन से शांत होता, रूखा सूखा खा के भी आदमी स्वस्थ रहता था। आज क्या है कि आज डनलप के गद्दों पर भी नींद नहीं आ रही। आज कुछ भी खाए तो वो बीमारी बढ़ती है, बीमारी ही बनती है। डॉक्टरों तो डॉक्टर कहते गरीब आदमी का तो खाना भगवान ने छीना और अमीर का खाना ये डॉक्टर छीन लेते। डॉक्टर कहेंगे तुम्हें घी नहीं खाना है, तला हुआ नहीं खाना है, मीठा नहीं खाना है। क्यों? तुम्हें डायबिटीज़ भी है, तुम्हें बीपी भी है, तुम्हें हार्ट की तकलीफ़ भी है। अब सौ में नब्बे बीमारियाँ जो आदमी मन से परेशान है, और मन की परेशानी क्या है? कामना, चाह। काम है तो काम के साथ क्रोध भी आएगा, लोभ भी आएगा, मोह भी आएगा। पेड़ तो कामना का है, जड़ तो कामना के लिए इससे शाखाएँ निकलेंगी, क्रोध की शाखा निकलेगी, मोह की शाखा निकलेगी, लोभ की शाखा निकलेगी, आसक्ति की शाखा निकलेगी। कामना के मूल से, कामना की जड़ से, कामना के तन से ये शाखाएँ निकली। और कामना क्यों है? क्योंकि सुख हमसे बाहर, ये हमारा ज्ञान, ये हमारा ज्ञान के सुख हमसे बाहर व्यक्ति वस्तु में। तो व्यक्ति और वस्तु तक हम पहुँचे कैसे, उसके लिए मार्ग बनेगा कि हम दौड़े उस मार्ग पर कामना की पूर्ति के लिए, कामना की पूर्ति के लिए दौड़े।
इसलिए भगवान शंकराचार्य कहते हैं कि बंधन है अज्ञान बंधन पैदा हुआ अज्ञान से, काम पैदा हुआ, क्रोध पैदा हुआ, लोभ पैदा हुआ, मोह पैदा हुआ है अज्ञान से। अब जब अज्ञान से काम, क्रोध, लोभ पैदा हुआ है तो ये काम, क्रोध, लोभ से छुटकारा कैसे होगा? ज्ञान आए। और ज्ञान जब आएगा कि ज्ञान क्या आ जाए कि सुख हमसे बाहर नहीं है, सुख हमारे अंदर है। परमात्मा हमसे बाहर नहीं है, परमात्मा हमारे अंदर। तब जब ज्ञान आया तो बाहर की दौड़ रुकी, अंदर की तरफ़ मुड़े। बाहर की दौड़ रुकी, अंदर की तरफ़ मुड़े। अंतर्मुखी यात्रा की, अपनी चेतना में ठहरे। भागदौड़ बंद हुई, चेतना में ठहरे आके। तो ये अपनी तरफ़ मुड़ना, अपनी खोज में आना, अपनी तरफ़ मुड़ना, अपनी अंतरात्मा का ज्ञान होना, भगवान शंकराचार्य कहते इस ज्ञान के बिना जीवन में मुक्ति नहीं आएगी। जब तक बाहर बाहर दौड़ोगे, कुर्ते गंगा सागर, चाहे जितनी यात्राएँ कह दो। देखो घर में अंधेरा है, अब घर में अंधेरा हमें हटाना है, घर में अंधेरा तो हटाना तो क्या करते? तुम कहो कि नहीं, अब हम अंधेरा हटाने के लिए तीर्थ यात्रा करके आएँगे। हरिद्वार, ऋषिकेश, बद्रीनाथ, केदारनाथ, रामेश्वरम, द्वारका, तीर्थ यात्रा करके आएँगे। फिर फिर तुम कहोगे हमारे घर का अंधेरा निकल जाएगा। निकलेगा, करके आ जाओ, करके आ जाओ कि तुम्हारे घर का अंधेरा निकल जाए। दूसरा आदमी कहेगा नहीं, हम दान करेंगे, दान कर करने से हमारा घर का अंधेरा निकल जाएगा। करके देख लो, खूब दान कर करके देख लो, रोज दान करो, देख घर में अंधेरा निकल जाए। तीर्थ करके भी आए, दान करके भी देखा, घर के अंधेरा नहीं निकला। तो कहने लगा अब ऐसा करेंगे, व्रत करेंगे, उपवास करेंगे, ये देवी का देवता का ही व्रत करेंगे, सोमवार का करेंगे, महावीर का करेंगे, करो व्रत करो, उपवास करो। और व्रत उपवास खूब की, अंधेरा गया नहीं गया। अंधेरे का कोई संबंध तुम्हारी यात्रा, तुम्हारे दान से, व्रत से नहीं है। अंधेरे का सीधा संबंध है प्रकाश से। अंधेरा है प्रकाश का अभाव। दिया जलाया अंधेरा गया, दिया जलाया तो अंधेरा गया। अंधेरे को तुम फावड़ों से टोकरियाँ भर भर के बाहर नहीं उलीच सकते हो कि घर के अंधे, अंधेरे को टोकरियाँ भर भर के बाहर फेंको। या दान करने से अंधेरा जाएगा, तीर्थ करने से अंधेरा जाएगा, व्रत करने से अंधेरा जाएगा, नहीं। अंधेरा कुछ ना करो, अंधेरा सिर्फ दिया जलाओ, अंधेरा गया। कुर्ते गंगा सागर गमनम व्रत परिपालन अथवा दानम। कितनी तुमने तीर्थ यात्राएँ की? वो कहते कोई रविदास जी के पास आया और रविदास जी के पास आया कि मैं तीर्थ यात्रा के लिए जा रहा, आप भी मेरे साथ चलोगे? रविदास जी से कहा कि आप भी मेरे साथ चलोगे, हम तीर्थ यात्रा के लिए जा रहा हूँ। रविदास जी ने कहा, अब समय का अभाव है मेरे पास, मैं कुछ और कामों में व्यस्त हूँ तो मैं जा तो नहीं सकेंगे और तुम बहुत ही आग्रह कर रहे हो। तो उन्होंने के पास एक तूमा था, एक गोल लौकी तूमा था, जैसे तूमा कहते गोल गोल लौकी थी, और कहा इसे साथ में ले जाओ और ये मान के चलना कि रविदास मेरे साथ में, जहां जहां तुम जाओ इसे भी साथ में ले जाना, गंगा में स्नान करो तो इसे भी जरा गोते लगवा देना इस तूमे को, मंदिर में दर्शन करो भगवान के मूर्ति के तो इसे भी सामने कर देना कि हमारा तूमा भी भगवान के दर्शन कर ले। वो यात्री, वो भक्त जैसे जैसे जहां जहां गए सब जगह ये मान के कि ये तूमा के रूप में रविदास जी हमारे साथ में, हर जगह गंगा में गोते भी लगाए, नदियों में गोते भी लगाए, मंदिरों में दर्शन भी कराए, सब जगह साथ रखा, ऐसे ही कि जैसे रविदास जी मेरे साथ हैं। और जब वापस लौट कर आए तो कहा देखो अब तो ये तुमा बहुत भाग्यशाली हो गया, ये तुमा बड़ा पुण्यवान हो गया, ये तुमा बड़ा भाग्यशाली है, बहुत पुण्यवान है, क्योंकि इसने इतनी तीर्थ यात्रा कर ली, इतने ज्यादा पवित्र नदियों के स्नान कर लिए। तो रविदास जी ने उस तूमे को काटा, उस तूमे को काटा और उसके छोटे छोटे टुकड़े बना के सबको बांटे, सबको छोटे छोटे टुकड़े बना के बांट के ये प्रसाद बन गया। ये तूमा इतना तीर्थ करके आया, इतने इस पवित्र नदियों के गंगा के स्नान करके आया, गंगा सागर होके आया, अब तो ये तूमा बड़ा पवित्र हो गया। और बड़ा पवित्र हो गए तो, तो उसका टुकड़े करके प्रसाद बना के सबको दिए। और जब प्रसाद बना के सबको दिए, सबने मुंह में रखा, वो कड़ुआ था, वो तुमा कड़ुआ था, सब मुंह में नहीं रख सके, थूका फेंका, कहा ये तो कड़ुआ है। रविदास जी ने कहा इतना तीर्थ करने के बाद भी ये कड़ुआ बना रहा, इतने तीर्थ किए, इतना गंगा स्नान किया, फिर भी इसकी कड़वाहट नहीं गई, फिर भी ये तीर्थ कड़ुआ बना रहा। सोचो, ऐसे ही ये तीर्थों से, गंगा स्नान से शरीर का मैल उतरता है, मन का मैल नहीं उतरता है, अंदर का मैल नहीं उतरता है, अंदर का काम नहीं जाता है, क्रोध नहीं जाता है, लोभ नहीं जाता है, मोह नहीं जाता है, आसक्ति नहीं जाती है। जितनी चाहो तीर्थ यात्रा कर लो, ये काम, ये क्रोध, ये लोभ, ये मोह जाएगा उस दिन जिस दिन तुम्हारे अंतर में आत्म ज्योति जगेगी, अपनी चेतना की ज्योत जगेगी। अंतर्मुखी यात्रा करोगे, आत्मज्ञान में बैठोगे, आत्मज्ञान में उतरोगे, तब ये तुम्हारी आसक्ति मिटेगी, मोह मिटेगा, तादाद मिटेगा, मांग मिटेगी। ये काम, क्रोध, लोभ, चाहे जितनी, जैसे तूमा वो मीठा नहीं हुआ, इतनी तीर्थ यात्रा के बाद में तूमा कड़ुआ का कड़ुआ रहा। ऐसे ही इन तीर्थ यात्राओं से कुछ मन के संतोष हैं, कर लो। हाँ ये बात अलग है। पहले ये तीर्थ यात्राएँ होती थी इसलिए कि इन तीर्थों में संत होते थे। और संत होते तो, तो सत्संग होता था। किसी संत की वाणी हमारे जीवन को में बदल दे किसी संत की वाणी हमें भा, भा जाए मन में चुभ जाए जगा दे। संतों संत होते थे सत्संग होते थे किसी संत से हमारा जीवन बदल जाए हमारी आँख खुल जाए हमारी मोह टूट जाए हमारी मूर्छा टूट जाए। आदमी बीमार होता है तो हॉस्पिटल में जाता है। आदमी बीमार होता है तो हॉस्पिटल में जाता है, इसलिए हॉस्पिटल में जाता है कि हॉस्पिटल में स्वस्थ होने के ज़्यादा उम्मीद होती है, ज़्यादा सुविधा है। डॉक्टर वहाँ है, नर्सेस वहाँ हैं, जो परहेज घर पे नहीं हो पाते हैं वो परहेज वहाँ हो जाएँगे हॉस्पिटल में। डॉक्टरों की देखभाल होगी तो स्वस्थ होने में सुविधा है। लेकिन अगर हम हॉस्पिटल तो पहुँच गए, डॉक्टर की दवाई खाई नहीं, परहेज कोई किया नहीं, बिस्तर बदल गए, अगर घर में सोते तब वहाँ जाके सोने लगे, बिस्तर सिर्फ़ बदला तो बिस्तर बदलने से कोई रोग से मुक्त नहीं होता, बीमारी से मुक्त नहीं होता। कि बिस्तर बदल लिए, पहले घर में सोते तब जाके अस्पताल के, के बिस्तर पे सो गए, दवा खाई नहीं, परहेज किया नहीं, डॉक्टरों की देखभाल कोई मानी नहीं, उनका मार्गदर्शन सुना नहीं, तो तो बीमारी तो नहीं जाएगी। ऐसे ही ये तीर्थ थे अस्पताल की तरह कि इन तीर्थों में जाओ और तीर्थों में संत होते हैं, वो डॉक्टर हैं, हमारे मन के चिकित्सक हैं ये संत। और संतों का ज्ञान, संतों के उपदेश, संतों के प्रवचन हमारे लिए औषधि का काम करेंगे। औषधि का काम करेंगे कि हमारे मंदिर से मंदिर से मोह मिटे, लोभ मिटे, क्रोध मिटे, चाह मिटे। संतों का प्रवचन, संतों की वाणी, संतों का संग, न मालूम संतों की कौन बात जीवन को बदल दे, संतों की कौन सी वाणी की चोट हमारे अंतर मन को जगा दे, हमारी मूर्छा तोड़ दे। अंगुलीमाल की मूर्छा टूटी बुद्ध की वाणी से।
बुद्ध की वाणी से अंगुलीमाल की मूर्छा टूटी, अंगुलीमाल का जीवन बदल गया। न मालूम किस संत पुरुष की, किस बुद्ध पुरुष की वाणी हमारे जीवन में परिवर्तन ला दे, हमें अपने अंदर की ज्योति से जोड़ दे, अंदर की दिया अंदर दिया जल जाए हमारा। तो तीर्थों में ये सुविधा होती थी कि तीर्थों में संत होते थे, सत्संग होते थे। तो तीर्थ अपने में पवित्र नहीं होते, तीर्थ पवित्र तीर्थों को भी पवित्र करते थे ये संत, तीर्थों को भी पवित्र करते थे ये संत। कहते हैं, संत कहते हैं कि एक बार गंगा ने भगवान से जाके प्रार्थना की, गंगा ने भगवान से जाके प्रार्थना की कि ये सब पापी लोग संसार में पाप कर करके आते हैं और गंगा में आके पाप सब धुलते हैं, सब अपने पाप गंगा में छोड़ के जाते हैं, तो गंगा तो मैली हो जाएगी, गंगा तो पा, पापों से भर जाएगी। तो भगवान से प्रार्थना की है, हमारे पाप मुक्त कैसे होंगे? ये पापी तो अपने संसारी पाप करके अपने पाप यहाँ छोड़ जाते, हम पाप मुक्त कैसे होते हैं? तो कहते हैं भगवान ने कहा, गंगा से कहा कि जब तुम में संत स्नान करेंगे तो तुम्हारे पाप मूल मुक्त हो जाओगे, तुम पापों से मुक्त हो जाओगे। जब संत आके तुम में स्नान करेंगे तो संतों के स्नान करने से तुम पवित्र हो जाओगी, तुम पाप से मुक्त हो जाओगी। जो पापी संसारी पापी छोड़ के गए। मुक्ति कहे भगवान से मेरी मुक्ति बताओ, मुक्ति कहे भगवान से मेरी मुक्ति बताओ कि मेरी मुक्ति कैसे होगी? ये संसारियों की मुक्ति तो हो रही तीर्थ में आके, मेरी मुक्ति कैसे होगी? तो भगवान ने कहा पड़े रहो यही गैल में, पड़े रहो यही गैल में, साधु संत चल जाए और पड़ पड़ रज मस्तक लगे, उड़ उड़ रज मस्तक लगे तो मुक्ति मुक्त हो जाए। कि संतों के चरणों की धूल तुम्हारे माथे पर लगेगी तो मुक्त भी मुक्त हो जाएगी। ये संत मुक्त करते हैं, संत तीर्थ बनाते हैं संत। सोचो, एक किसी सामान्य हिल स्टेशन में, सामान्य किसी शहर में और तीर्थ में क्या फर्क है? सामान्य स्थान में और तीर्थ में यही फर्क है, जहां संत हैं, संतों का समागम है, संतों के सत्संग है, संतों का निवास है, तो वो तीर्थ है। अगर संतों का निवास ना हो, संतों का सत्संग ना हो, तो तीर्थ तीर्थ नहीं होते।
सामान्य शहर उन शहरों में कोई नहीं। फिर तीर्थ यात्री नहीं होते हैं, पर्यटक होते हैं। ऐसे जगहों पर तीर्थ यात्री नहीं होते, पर्यटक होते हैं। और पर्यटक आते हैं सैर सपाटे के लिए, थोड़ा चेंज के लिए पर्यटक आते हैं, सैर सपाटे के लिए आते हैं। और तीर्थ में जब कोई जाता है, तीर्थ यात्री बन के जाता है तो अपने अंतर मन को बदलने के लिए जाता है। अंतर मन को बदलने के लिए जाता है। काम क्रोध लोभ मोह के बंधन से मुक्त होने जाता है। तो स्थान परिवर्तन से नहीं, ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजतना जन्म सतेन, भगवान शंकराचार्य कहते हैं, बिना ज्ञान के एक नहीं सौ जन्म भी ले लो तो दुखों से छुटकारा नहीं होगा, बंधनों से मुक्त नहीं हो पाओगे। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजत ना जन्म सतेन, एक नहीं सौ जन्म भी ले लो तब भी दुखों से छुटकारा नहीं होगा। दुखों से छुटकारा हो तो ज्ञान चाहिए। और ज्ञान क्या है कि बाहर बहुत दौड़ लिए, अब थोड़ा अंदर उतर जाओ। बाहर बहुत खोज लिए, थोड़ा अपने अंदर खोज लो। जिन्होंने अपने अंदर खोजा वो पा गए, जिन्होंने बाहर दौड़े वो भटक गए, भटक गए। सारी दुनिया बाहर दौड़ रही है। यही हमने कहा, यही अंतर है भारत के ऋषियों में और पश्चिमी जगत के वैज्ञानिकों में। भारत के ऋषियों ने कहा सुख अपने अंदर है, शांति अपने अंदर है, आनंद अपने अंदर है। और दुनिया के पश्चिमी जगत के वैज्ञानिकों ने कहा सुख वस्तु में और व्यक्तियों में, और सुख वस्तुओं और व्यक्तियों में है, इसलिए विज्ञान और टेक्नोलॉजी आई। तमाम तरह के वैज्ञानिक आविष्कार हुए, तमाम तरह तरह की सुविधाएँ आई। पैदल चलता था आदमी, सारी सृष्टि में सब पैदल चलते हैं, पशु पक्षी सब, लेकिन आदमी को सुविधा हो गई। साइकिल आई, साइकिल से स्कूटर आया, मोटरसाइकिल आई, कार आई। अब कारों में कितनी तरह की कार है, और फिर अब हवाई जहाज आ गए। सोचो, यातायात के लिए, गमन आगमन के लिए, आने जाने के लिए कितनी तरह के साधन मिल गए। आंखों को देखने के लिए कितनी तरह की सुविधा, ये देख लो वो देख लो। कभी कभी गांव में कहीं कोई एक टीवी होता था तो पूरा गांव इकट्ठा हो जाता था उसके यहाँ देखने के लिए, उनके घर पे टीवी है। और कहां से आ, इसमें फोटो आ रही है, इसमें चित्र बन के आ रहे हैं, फिल्म आ रही है, कहां से आ रही है? कोई प्रोजेक्टर नहीं इसके साथ, फिर भी फिल्म आ रही है। बड़े आश्चर्य से लोग देखते थे कि टीवी है। आज घर घर टीवी है।
मोबाइल में कहीं कोई तार नहीं है और बिना तार के कहां आदमी अमेरिका में बैठा बात कर रहा अमेरिका से। सोचो, कान की जो ज़रूरत थी सुनने की कितनी ज़्यादा बढ़ा दी कि अमेरिका से बैठ के बात कर लो। आँख को देखने के लिए कितनी कितनी सुविधा हो गई, नासका के सुगंधी के लिए कितनी कितनी तरह की चीज़ें आ गई, जीव के स्वाद के लिए कितनी कितनी तरह के व्यंजन, कितनी कितनी तरह के स्वाद भोजन आ गए। लेकिन इतनी सारी सुख सुविधा के बाद भी क्या हम कह सकते हैं आदमी सुखी है? ये सब विज्ञान ने दिया, टेक्नोलॉजी ने दिया, आविष्कार हुए। पश्चिम जगत ने हमें विज्ञान टेक्नोलॉजी दी, लेकिन भारत के जो आत्मज्ञानी थे, आत्मविज्ञानी थे, भारत के जो आत्मविज्ञानी थे, आत्मज्ञानी थे, उन्होंने बाहर के आविष्कार नहीं किए, उन्होंने अंदर की खोज की, अंदर का आविष्कार की। वो अंदर में उतरे, बुद्ध अंदर उतरे, महावीर अंदर उतरे, और उन्होंने वही बात हमें भी बताई कि बाहर नहीं है, बहुत खोज लो, कहीं कुछ नहीं मिलेगा। जिन्हें मिला अपने अंदर मिला। बुद्ध ने वही कहा, नानक ने वही कहा, कबीर ने वही कहा, मीरा ने वही कहा, महावीर ने वही कहा। सारे महापुरुषों में देखो सभी सयाने एक मत। ये सभी सयाने एक मत हुए कि अपने अंदर झांक लो, अपने अंदर उतर लो, अपने अंदर खोज लो, अपनी चेतना में थोड़े ठहराओ। सारी दुनिया के लोग इस बात पे एक मत हैं कि नींद का कोई विकल्प नहीं है, नींद का कोई विकल्प नहीं है। सोचो, कोई हो, किसी धर्म का हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, जैन हो, ईसाई, कोई भी किसी धर्म संप्रदाय का हो, 24 घंटे में एक बार सोना चाहेगा। चाहे जितना उसे अच्छा रूप दिखा दो, चाहे जितना अच्छा स्वाद दे दो, चाहे जितना अच्छा उसे बाहर की और कोई सुविधा दे दे दो, लेकिन हर सुविधा से मन उब जाएगा। हमें आंख से कुछ नहीं देखना है, जीभ से कुछ नहीं खाना है, कान से कुछ नहीं सुनना है, मुझे अंतर्मुखी हो जाने दो, नींद में चले जाने दो। 24 घंटे में कम से कम एक बार उसका बहिर्मुखी मन अंदर की तरफ मुड़ना चाहेगा, अपने अंदर के से जुड़ना चाहेगा। हिंदू हो, मुसलमान हो, जैन हो, सिख हो, कोई भी हो, अपने अंदर से जुड़ना चाहेगा। और जब अपने अंदर से जुड़ा, सुसुप्ति में, गहरी नींद में अपने अंदर से जुड़ा, तो छह घंटे आठ घंटे सोने के बाद कहता, आह बहुत अच्छी नींद आई, ताजगी आ गई, फ्रेश हो गए। ऐसे ही अच्छा विश्राम मिला कि ताजगी आ गई, फिर फ्रेश हो गए, ऊर्जा और आ गई। वो ऊर्जा कहाँ मिली थी? वो विश्राम कहाँ मिला? वो सुख, वो शांति कहाँ मिली? क्या कह सकते मुसलमान की शांति अलग है, हिंदू की शांति नींद अलग है, और बौद्ध की, जैन की नींद अलग है, नींद तो नींद है, नाम कुछ भी दे दो, उसे कोई भी नाम नहीं दिया जा सकता। ना वो हिंदू की कही जाएगी, वो सबकी एक ही है। ऐसे ही अपनी चेतना में जब हम जुड़ते हैं तो अपनी चेतना से जुड़ने का जो स्वाद है, अंतर्मुखी होने का जो स्वाद है, उसे कोई नाम नहीं दे सकते, उसका कोई नाम नहीं है। ना उसका कोई नाम है, ना कोई नाम दिया जा सकता। और वो सबका एक जैसा, वो स्वाद सबका एक जैसा है। ज्ञान विहीनम सर्वमते, बाहर कुछ नहीं मिलने वाला है, चाहे जितना दौड़ लो, चाहे जितना भाग लो। अंत में जब सारी दुनिया से थकने के बाद जब अंदर से जुड़ोगे, अंदर में उतरोगे, अपने में विश्राम पाओगे, तब कहोगे बाहर नहीं, अपने अंदर है। वो परमात्मा, वो सत्य, वो सुख, वो शाश्वत, बाहर जो मिलेगा वो क्षणभंगुर मिलेगा, लेकिन शाश्वत अपने अंदर है, वो परमात्मा अपने अंदर है। और जो अपने अंदर जुड़ जाते हैं, ज्ञान उस ज्ञान से जुड़ जाते हैं, उनके अंदर से दुख, अशांति, तनाव, पीड़ा ऐसे ही तिरोहित हो जाते हैं, जैसे वृक्ष में जब नए पत्ते आते तो पुराने झड़ जाते हैं। झाड़ने नहीं पड़ते कि कोई माली जाके झाड़ने जाए कि अब नए पत्ते निकलने का समय आ गए तो पहले पुरानों के लिए, पुरानों को हटाओ, नयों को आनों की जगह दो। नए के आने की जगह देने के लिए पुराने हटाओ, किसी माली को हटाना नहीं पड़ता पुराने पत्ते, नए आते हैं तो पुराने झड़ जाते। अंदर से जब कुछ पाता है व्यक्ति, अंदर से परमात्मा को पाता, अंदर से शांति पाता, अंदर से सुख पाता, अंदर से अपनी ज्ञान पाता, विश्राम पाता, तो बाहर से कामनाएँ हट जाती है। काम हट जाता, क्रोध हट जाता, लोभ हट जाता, मोह हट जाता, ये बंधन टूट जाते अपने आप, अपने आप टूट जाते। क्योंकि जब ज्ञान आया, जो खोज हम बाहर खोज रहे थे वो बाहर नहीं, अपने अंदर मिल गया। जो पानी बाहर खोज रहे थे रेगिस्तान में, के रेगिस्तान की बल बालू में पानी खोज रहे थे, प्यास थी, पानी की खोज थी, प्यास थी, तो पानी की खोज स्वाभाविक है। लेकिन देखिए वो प्यास बाहर तो पानी मिला नहीं, वो पानी भी अंदर से मिल गया, प्यास अंदर से बुझ गई। अपनी चेतना से जुड़े तो अंदर वो प्यास बुझ गई, क्यों अंदर जल मिल गया। परमात्मा से जुड़े तो प्यास बुझ गई, और जब प्यास बुझी तो अब वो पानी के लिए क्यों दौड़ेगा रेगिस्तान में? अब रेगिस्तान में क्यों दौड़ेगा कि जब प्यास बुझ ही गई, पानी की जरूरत है ही नहीं, और बाहर पानी था नहीं, पानी अंदर ही था, लेकिन दुर्भाग्य से ना समझी से हम बाहर खोज रहे थे।
हम सुख बाहर खोज रहे थे, कस्तूरी नाभि बसे मृग ढूंढे बनमाए। कस्तूरी नाभि बसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसी घट घट राम है दुनिया जाने ना। उस बेचारे मृग को मालूम नहीं था कि कस्तूरी अपने अंदर है, अपनी नाभि में है। वो बाहर खोज रहा था कि सुगंधी बाहर है, ये सुख बाहर है। वो सुख के लिए दौड़ रहा था, वो सुगंधी के लिए दौड़ रहा था। लेकिन कोई गुरु मिल गया, कोई ज्ञानी मिल गया, कोई संत मिल गया, उसने कृपा कर दी कि बाहर ना दौड़ो, थोड़ा अपने अंदर झांक लो। वो तुम्हारे पास है, वो नित्य प्राप्त है, तुमसे दूर ही नहीं है। उसकी विस्मृति है, जरा उसकी स्मृति जगा लो। बाहर की खोज बंद कर, बाहर के पट बंद कर, अंदर के पट खोल। ये बाहर के पट बंद कर लो, बाहर की आँखें बंद करके अंतर में झांक लो। जब अंतर में झांके, अपने अंदर ही कस्तूरी मिल गई, सुख मिल गई तो बाहर की दौड़ खत्म हो गई। भगवान शंकराचार्य कहते ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजत ना जन्म सते। बिना ज्ञान के एक नहीं सौ जन्म भी ले लो, ये दौड़ बंद नहीं होगी। ये काम नहीं जाएगा, ये क्रोध नहीं जाएगा, ये लोभ नहीं जाएगा, ये मोह नहीं जाएगा, जितने चाहो दौड़ लो। ये दौड़ उसी दिन रुकेगी जिस दिन अपने अंदर से जुड़ जाओगे, अपने आत्मा से जुड़ जाओगे, अपने अंदर बैठे परमात्मा से जुड़ जाओगे। उस दिन काम भी गया, क्रोध भी गया, लोभ भी गया, दिया जल गया, अंधेरा गया। और अंधेरा गया तो उससे जो काम क्रोध पैदा हुए थे वो भी चले गए। अज्ञान गया, अज्ञान ने काम क्रोध लोभ पैदा किए थे और अज्ञान गया, ज्ञान अंदर जुड़े, अज्ञान गया तो काम क्रोध लोभ चले गए, तो उसी से पैदा हुए थे। आगे के श्लोक में भगवान शंकराचार्य कहते हैं, अब यहाँ पे देखो एक विरोधाभास, दो परिस्थितियों में एक जैसी परिस्थिति है। एक तरफ तो एक भिखारी को दिखाया कि उसके आगे दिन में कितनी दरिद्रता है कि उसके पास दिन में धूप में बैठ के गुजारा कर लेता, रात को आग जला के गुजारा कर लेता है, करतल भिक्षा तरुतल वासा है, हाथ का पात्र बना के भोजन कर लेता है, पेड़ के नीचे ठिठुर के सो जाता है, लेकिन आशाएँ फिर भी हैं। दूसरी तरफ वही वही ठीक वैसा ही उदाहरण दूसरा दे दिया, सुर मंदिर तर मूल निवासा, सुर मंदिर तर मूल निवासा, सैया भूतल अजनिम्बासा। सुर मंदिर तर मूल निवासा, सैया भूतल अजनम्बासा, सर्व परिग्रह भोग त्यागा, सर्व परिग्रह भोग त्यागा, कस सुखम न करोति विरागा। Bhaja Govindam भज गोविंदम, गोविंदम भज मूढ़ मते, गोविंदम भज मूढ़ मते।
भगवान शंकराचार्य कहते सुर मंदिर तर मूल निवासा। कोई संत, कोई ज्ञानी, कोई विरक्त, कोई आत्मज्ञानी किसी मंदिर के प्रांगण में, मंदिर के आँगन में कोई वृक्ष है, उस वृक्ष के नीचे सो जाता है। वो ज्ञानी, वो आत्मज्ञानी, वो तत्वदर्शी मंदिर के प्रांगण में, मंदिर के आँगन में खड़े हुए वृक्ष के नीचे सो जाता, सुर मंदिर तर मूल निवासा, उस वृक्ष के नीचे सो जाता है। और कोई बिस्तर नहीं है उसके पास, ज़मीन पर ही सो जाता है। सैया भूतल, ज़मीन पर ही सो सो जाता है। अजनिम वाशा, साधारण से वस्त्र उसके पास है। कोई विलासता के साधन नहीं है, साधारण सा वस्त्र। अजनिम वाशा, या कहीं कहीं लिखते हैं कि वो उसके पास मृग चर्म है, उस मृग चर्म के ऊपर सो जाता। पहले देखो बिस्तर उस पहले लोगों के पास वस्त्र की सुविधा नहीं थी। पहले लोगों के पास और वस्त्र की सुविधा नहीं होती थी। तो संत क्या करते थे कि संत जैसे जंगलों में रहते थे और जंगल में कोई हिरण, अब स्वाभाविक है हर प्राणी की एक दिन मौत तो आनी है, तो कोई हिरण, कोई शेर, चीता, बाघ, ये मर जाते थे, अपनी मौत से, बीमारी से मर जाते थे। और जब किसी आत अपनी बीमारी से, मौत से मर जाते थे तो उनकी चमड़ी काम आ जाती थी, उनकी चर्म काम आ जाता था। अब वो चमड़ा जो काम आ जाता तो संत अपने बिछाने को पहनने के लिए, उनके लिए, उनके जीवन के लिए वो एक वस्त्र पर्याप्त हो जाता था, क्योंकि आज की तरह उस समय वस्त्र उपलब्ध नहीं थे। आज आज के समय दुर्भाग्य से कुछ ऐसे नासमझ लोग हैं, वो आज भी ये कहते ध्यान करना है तो मृग चर्म पर बैठ के ध्यान करेंगे, शेर के उस चर्म पर बैठ के ध्यान करेंगे, और उसके लिए वो मारे जाते हैं, हिरण मारे जाते हैं, शेर मारे जाते हैं। अब सोचो, जो मारे गए हैं और तुम्हारे लिए मारे गए, जैसे कोई मांस खा के दोषी है, मांस खा के, क्योंकि मांस कोई खा रहा है तो मारने वाला उनको, पशुओं को मार रहा है, तो जैसे वो मांस खाने का दोषी, उसको भी पाप का भागी है कि अगर इसने मांस ना खा होता तो जानवर ना काटा जाता। ऐसे ही जो चर्म, मृग चर्म का उपयोग करते हैं और उनके कारण से मृग मारे जा रहे हैं, तो वो भी दोषी है, वो भी दोषी है कि वो ऐसा दोषी है कि जैसे मांसाहारी दोषी है, ऐसे ये भी कि इसके कारण से इसको, इसकी मांग थी कि हमें मृग चर्म चाहिए। और ये आजकल मृग चर्म तो लाखों के बिकते हैं, लाखों के।
और अगर कोई तुमने पैसे के ज़ोर पे मृग चर्म खरीद लिया और वो मृग मारा गया है किसी शिकारी की बंदूक से, गोली से तो उसकी हाय तुम्हें लगेगी, उसका पाप तुम्हें लगेगा। ये मत सोचना कि तुम मृग चर्म पे बैठ के परमात्मा आ जाएगा कि आओ, हम तुम्हें लेके चल रहे स्वर्ग, तुमने बड़ा अच्छा काम किया, मृग चर्म पे बैठ के ध्यान किया। मृग चर्म की ज़रूरत नहीं है। वो हिंसा है। कोई भी मृग चर्म हो, शेर का शेर का चर्म हो, कोई भी वो हिंसा है और हिंसा के भागी तुम बनोगे। अगर संत के हृदय में करुणा नहीं है, प्रेम नहीं है, अहिंसा नहीं है, कहाँ संतत्व है? जिस दिन जीवन में संतत्व खिलता है, आत्मज्ञान आता है, अपनी आत्मा से जुड़ते हो, उस दिन सबसे पहला काम तो जीवन में यही आएगा कि तुम्हारे अंदर करुणा आएगी, प्रेम आएगा। हिंसा की वृत्ति नहीं आएगी, क्रूरता की वृत्ति नहीं आएगी, दूसरों को दिखावे की वृत्ति नहीं आएगी, दूसरों को दिखाएँ कि हम मृग चर्म पर बैठे हैं, फ़ोटो खिंचा रहे हमारे सिंहासन पर शेर की खा, खा, खाल लगी हुई है शेर की खाल। हमारे सिंहासन पर जिस पर हम बैठ रहे किसे किसे दिखाओगे ये? परमात्मा ये देखेगा तुम्हारा सब कुछ आडंबर। अगर हमें जिस दिन ध्यान रखो जिस दिन अंतरात्मा जगेगी अंतर से जुड़ोगे आत्म चेतना में ठहरोगे सबसे पहला काम यही होगा कि करुणा और प्रेम। करुणा और प्रेम आएगी, क्रूरता जाएगी। और जब करुणा और प्रेम हो जिसके दिल में, वो किसी प्राणी को, किसी पशु पक्षी को हिंसा चाहेगा कि उसकी चमड़ी हमें मिले, हम उस पर बैठ के ध्यान करें। पहले स्वाभाविक मौत से जो होती थी, वो बात अलग थी कि उनकी स्वाभाविक मौत से मरते थे। आज वो बातें नहीं, आज मारे जा रहे आज वो नहीं चाहिए कि मृग चर्म नहीं चाहिए, कोई चर्म नहीं चाहिए। आज तो भगवान ने की कृपा से विज्ञान और टेक्नोलॉजी इतनी तरह की सुविधा दे दी है। साधन इतने हैं कि कैसे भी बैठ के ध्यान कर लो, भजन कर लो, विश्राम कर लो। तो लिखते हैं कि सुर मंदिर तर मूल निवासा सैया भूतल अजनिम बादशाह, जो आत्मज्ञानी है, जो तत्वदर्शी, जो संत मंदिर के प्रांगण में खड़े हुए वृक्ष के नीचे बैठ लेट के विश्राम कर लेता, उसका निवास है पेड़ के नीचे, कोई महल नहीं बनाया उसने, कोई अटारी नहीं बनाई, कोई मकान नहीं बनाया, कोई आश्रम नहीं बनाया, सुर मंदिर तर मूल निवासा।
सैया भूतल अजनिम बादशाह सब ज़मीन पर लेट जाता है। सर्व परिग्रह भोग त्यागा, उसके पास कोई परिग्रह है ही नहीं। सारे भोगों का त्याग प्रारब्ध से जो मिल गया, प्रारब्ध से जो मिल गया, जिसने जो दे दिया खाने के लिए, चाहिए क्या उसे? कुछ नहीं चाहिए खाने के लिए, सिर्फ़ दो रोटी। सोने के लिए कोई बिस्तर नहीं चाहिए, रहने के लिए कोई भवन नहीं चाहिए, सिर्फ़ खाने के लिए दो रोटी चाहिए और प्रारब्ध से जो मिल गया, जैसे मिल गया वो प्रसाद। सुर मंदिर तर मूल निवासा, सैया भूतल अजनिम बाशा, सर्व परिग्रह भोग त्यागा, जिसके अंदर से सारे भोग की मांग खत्म हो गई। सर्व परिग्रह, ऐसा परिग्रह आया, ऐसा त्याग आया, कोई मांग रही नहीं। सर्व परिग्रह भोग त्यागा, जिसके अंदर भोग की सारी प्रवृत्तियाँ खत्म हो गई हैं, भोग की सारी मांग खत्म हो गई है, ऐसा अपरग्रही व्यक्ति जिसने सारा कुछ, ऐसा वैरागी, ऐसा विरक्त, कस सुखम न करोति विरागा। ऐसे महापुरुष को, ऐसे तत्वदर्शी कौन सा सुख नहीं होगा, सोचो। अब जो जो उसे बाहर की तरफ़ दौड़ाने वाली बातें थी, काम था, क्रोध था, लोभ था, मोह था, वो कुछ रहा ही नहीं। न काम रहा, न क्रोध रहा, न मोह रहा, न लोभ रहा, अब बाहर की दौड़ बंद, अंदर की तरफ़ मुड़ गए। बाहर की दौड़ उसकी बंद, अंदर की तरफ़ मुड़ गए, अंतर के आत्मज्ञान में रम गया, आत्मचेतना में इससे जुड़ गया। और जो अपने अंदर रम गया, अपने अंदर जुड़ गया, कस सुखम न करो ऐसे बैरागी के पास सोचो कौन सा सुख नहीं होगा। साहन साहब भी उसके सामने फीके पड़ गए। ये साहन साहब, ताजधारी साहन साहब, ये भी शर्मा जाएँगे उसके सामने कि इनके, इस संत के पास क्या नहीं है, सोचो। ऐसे ही महापुरुषों को महाराज कहा है, ऐसे ही महापुरुषों, वो राजा नहीं है, वो महाराजा है। चाह मिटी चिंता मिटी मनुआ बेपरवाह, चाह मिटी चिंता मिटी मनुआ बेपरवाह, और जिनको कछ नहीं चाहिए सोई साहनसा। जिनके पास कोई चाह नहीं, कोई मांग नहीं है, वो साहनसा है। सम्राटों के भी सम्राट है, वो साहनसा। सोचो, कस सुखम न करोति विरागा। ऐसे वैरागी के पास, ऐसे संत के पास क्या कमी है? जिसने सारे भोगों से मुक्त हो गया है, सारी मांगों से मुक्त हो गया है, अब लोभ नहीं है, क्रोध नहीं है, मांग नहीं है, चाह नहीं है, क्यों? अब वो अपने अंदर से जुड़ गया, उसे सब कुछ मिल गया। प्यास जो थी वो पानी मिल गया अंदर, दौड़ थी जो वो मंजिल अंदर मिल गई उसे, मुकाम वो मिल गया, वो वहाँ ठहर गया जाके अंदर। और जब अंदर ठहर गया, विश्राम मिल गया, प्यास बुझ गई, तो अब किसके लिए दौड़ेगा, क्यों दौड़ेगा? और यहाँ किसी के साथ क्रोध भी नहीं है, कंपटीशन भी नहीं है कि उसकी वजह से हमें आत्मज्ञान नहीं मिला। इसके लिए तो जिम्मेदार हम खुद ही हैं, इस पर किसी का अधिकार नहीं, कोई रुकावट भी नहीं डाल सकता कि हमारे आत्मज्ञान में कोई रुकावट डाल दे।
ये स्वयं की निधि है और स्वयं को स्वयं प्राप्त है और स्वयं ही अंतर में खोज लो, किसी और से की अपेक्षा नहीं है, किसी का कोई उसमें लेन देन नहीं है कि किसी का हाथ हो कि ये व्यक्ति हम पर कृपा करेगा तब मिलेगा। गुरु की आत्मा गुरु के पास, शिष्य की आत्मा शिष्य के पास, अपनी आत्मा से जुड़। गुरु थोड़ा इशारा कर सकता है, मदद कर सकता है। गुरु का इशारा, गुरु की मदद कुछ प्रेरणा दे दे, कुछ आगे कदम उंगली पकड़ के ले जाए साधु को, शिष्य को आगे ले जाए उंगली पकड़ के, सहारा दे के। लेकिन अंतर में यात्रा अपने ही करने पड़ेगी। गुरु को अपने अंदर में यात्रा करने पड़ेगी, शिष्य को अपने अंदर यात्रा करने पड़ेगी। और सबके अंदर परमात्मा ने सबके अंदर वो आत्मचेतना दे रखी है, आत्मज्ञान दे रखा है। तो अब ये देखो, एक, एक साधु पुरुष और एक वैरागी, एक एक भिखारी वो था, वो भी मंदिर पेड़ के नीचे सोता था, भिखारी भी पेड़ के नीचे सोता था, उसके पास भी कुछ नहीं था, वो भी करतल भिक्षा तरुतल वासा करता था, वो भी हाथों के पात्र बना के सोता खाता था और पेड़ के नीचे वो भी, लेकिन वो, वो भी है तदप न मुंज, लेकिन उसके पास आशाएँ थी, मांग थी, चाह थी, क्रोध था, लोभ था। ये साधु के पास भी वही स्थिति है। दोनों को बाहर से देखो, दोनों की स्थिति एक जैसी है, दोनों पेड़ के नीचे सो रहे हैं, ये भिखारी भी और ये आत्मज्ञानी भी। आत्मज्ञानी भी पेड़ के नीचे सो रहा है, वो भिखारी भी पेड़ के नीचे सो रहा है। आत्मज्ञानी भी जमीन पे सो रहा है, वो भिखारी भी जमीन पे सो रहा है। आत्मज्ञानी भी हाथ करतल भिक्षा कर रहा है, हाथ का पात्र बना के भोजन कर रहा है, ये भिखारी भी हाथ का भोजन पात्र बना के भोजन कर रहा है। लेकिन इसके पास आशा है, अपेक्षा है, मांग है, और साधु के पास सर्व परिग्रह भोग त्यागा, सब तरह के भोग, भोगों से वैराग्य है, विरक्ति है। साधु के पास ज्ञान आ गया, साधु को होश आ गया, साधु बाहर की दुनिया से हटके अंदर की दौलत से जुड़ गया, अंदर के परमात्मा से जुड़ गया। जो अंदर के परमात्मा से जुड़, बुद्ध सामान्य भिखारी और बुद्ध में कोई फर्क नहीं है। भगवान बुद्ध के, के पिता जब महाराज शुद्धोधन को मालूम हुआ कि मेरा पुत्र सिद्धार्थ बहुत बड़ा आत्मज्ञानी हो गया, बहुत बड़ा संत हो गया, दुनिया के बड़े-बड़े सम्राट उसके पीछे आ रहे हैं, तो बाप को भी उत्सुकता हुई, देखे मेरे बेटे ने ऐसा क्या पाया है कि जो बड़े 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 सम्राट भी उसके पीछे पीछे आ रहे हैं, लाखों लाखों के लोग उसके अनुयायी बन रहे हैं।
बाप को भी उत्सुकता जगी और जब बाप को उत्सुकता जगी तो संयोग की बात भगवान बुद्ध उस समय कपिल वस्तु के निकट रुके हुए थे। बाप भी बेटे से मिलने के लिए महाराज शुद्धोधन भगवान बुद्ध से मिलने के लिए जाता। रथ पर बैठ के गए। संयोग से रथ जब एक गाँव से निकल रहा था, उन्होंने देखा पीत वस्त्रों में पीले वस्त्र पहने कोई साधु, कोई भिक्षु किसी झोपड़ी के बाहर कुछ भिक्षा पात्र लेके मांग रहा है। दूर से देखा, थोड़े नजदीक आए, उन्हें ऐसा लगा इस व्यक्ति को कभी देखा है। और नजदीक आए तो पहचान लिया, अरे यही मेरा बेटा सिद्धार्थ है, यही मेरा बेटा सिद्धार्थ है। रथ से नीचे उतरे और रथ से नीचे उतर के कहा, भगवान बुद्ध ने भी पहचान लिया कि ये मेरे पिता महाराज शुद्धोधन है। और महाराज शुद्धोधन ने भगवान बुद्ध को प्रणाम नहीं किया, संत समझ के प्रणाम भी नहीं किया और गुस्से में बोले कि दुनिया तुम्हें बुद्ध कहती है, लेकिन मुझे तुम बुद्ध नहीं दिख रहे, मुझे तुम बुद्धू दिख रहे हो। हमें बुद्ध नहीं दिख रहे, बुद्धू दिख रहे हो। तुम राजपुत्र हो और भीख मांग रहे हो, शर्म नहीं आती। ऐसा ही कोई शौक है तो भीख मांगो नहीं, भीख दो। भीख मांगो नहीं, भीख दो, तुम राजपुत्र हो, तुम वापस लौटो, हम तुम्हें राजा बनाएँगे। तुम वापस लौटो, हम तुम्हें राजा बनाएँगे। और भीख मांगो नहीं, भीख दो। एक बार कहा भगवान बुद्ध, दूसरी बार कहा भगवान चुप रहे, और जब तीसरी बार कहा राजा बनने के लिए स्वीकार हो, वापस लौटोगे, छोड़ो ये पील वस्त्र, फेंको फेंको ये भिक्षा पात्र, हटाओ ये साधु का वेश, वापस लौटो, हम तुम्हें राजा बनाएँगे। भिखारी तो वो बनते हैं जिनको कोई राजा बनने का मौका नहीं मिला, वो भिखारी बनते हैं। मैं तुम्हें राजा बना रहे, भिखारी ना बनो, राजा बनो। ये सौभाग्य है तुम्हारा कि तुम्हारे पुत्र हो, हम तुम्हें राजा बनाने के लिए तैयार हो। जब भगवान बुद्ध से कहा राजा बनने को तैयार हो, तो भगवान बुद्ध मुस्कराए और जा कहा, जरा ध्यान से देखो मैं कौन हूँ, जरा गौर से देखो मैं कौन हूँ। मैं वो नहीं हूँ जो घर से गया था, मैं वो नहीं हूँ वो जो घर से गया था, वो तो मर गया, मिट गया, खत्म हो गया। हमने कुछ नया पाया है, और जो कुछ हमने नया पाया है उसकी तुलना, उसकी बराबरी तुम्हारे इन महलों से नहीं हो सकती। आज जहाँ तुम्हारे आज महल है, कल खंडर हो जाएँगे। जहाँ सुंदरता है, कहाँ कल वह कुरूपता भी खड़ी हुई है, और जहाँ आज जीवन है, कल मौत उसमें बदल जाएगा। हमने जो पाया है सत्य, हमने जो पाया है परमात्मा, हमने जो पाया अपना अंदर का आनंद, उसे मौत भी नहीं छिना पाएगा, उसे मौत भी नहीं छिना पाएगा। तुमने जो पाया ये महल, ये अटारी, ये सिंहासन, ये दौलत, ये महल, आज नहीं तो कल छूटेंगे, छिनेंगे, मौत छिना लेगी, ये महल खंडर हो जाएँगे।
और हमने जो पाया है परमात्मा, हमने जो पाया है सत्य, हमने जो पाया है आत्मज्ञान, उसे मौत भी नहीं छिना पाएगी। बुद्ध ने क्या पाया सोचो, देखने में बुद्ध भी भिखारी ही दिख रहे हैं, लेकिन बुद्ध अंदर से सहनसा है, अंदर से सहनसा है। बुद्ध ने वो दौलत पाली है जिसे मौत भी ना छिना सके। ये संसारी दौलत तो धन, रुपए, पद, प्रतिष्ठा तो मौत छिना लेगी। ये धन नहीं, ये धोखा है। जो असली धन है जिसे मौत ना छिना सके, वो आत्मज्ञान का। भगवान शंकराचार्य लिख रहे हैं कि सुर मंदिर तर मूल निवासा, सैया भूतल अजनिम भाषा, सर्व परिग्रह भोग त्यागा, कस सुखम न करोति विरागा। जिस वैरागी के पास, जिस संत के पास, जिस आत्मज्ञानी के पास, भले ही वो मंदिर के प्रांगण में वृक्ष के नीचे लेटा हुआ है, लेकिन वो साहनशाह है। उसके पास कोई कामना नहीं, उसके पास कोई चाह नहीं, उसके पास कोई लोभ नहीं, उसके पास कोई मोह नहीं। अंदर की दुनिया में वो रमा हुआ है, अंदर की दौलत में पाया हुआ है। उसका जीवन एक उत्सव हो गया, जीवन एक खिल गया। वो साधारण सम्राट नहीं, वो शहंशाह हो गया, सम्राटों का भी सम्राट हो गया। चाह मिटी चिंता मिटी मनुआ बेपरवाह, जिनको कुछ नहीं चाहिए सो ही शहंशाह। ऐसे जिनको कुछ नहीं चाहिए वो सम्राटों के सम्राट। भगवान शंकराचार्य कहते ऐसा जहां विराग हो, वैराग हो, परिग्रह अपरिग्रह हो, वहां कौन सा सुख नहीं होगा। तो आज कथा को यहीं विराम देते हैं, कल का श्लोक आगे लेंगे। हरिओम।